नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अंजना, आपकी pediatrician, और आज हम बात करने वाले हैं एक्यूट WATERY diarrhoea के बारे में। गर्मियाँ आते ही diarrhoea का सीज़न आज शुरू हो जाता है, बच्चे थोड़ा सा भी बाहर का खाते हैं और उन्हें दस्त शुरू हो जाते हैं। हमें ये पता होना चाहिए कि हम घर पर diarrhoea को कैसे मैनेज कर सकते हैं और इसी के ऊपर आज का टॉपिक है acute WATERY diarrhoea in children। तो सबसे पहले कि diarrhoea होता क्या है ये जानें। अगर नॉर्मल फ्रीक्वेंसी से ज़्यादा बार दस्त हो रहे हैं, बुखार है, उल्टी है और या फिर दस्त पतले हो रहे हैं, पहले सॉलिड थे और अब पतले हो गए हैं, तो हम उसे diarrhoea बोलते हैं। उसके साथ बुखार और उल्टियाँ भी हो सकती हैं। लेकिन छोटे बच्चे, न्यू बॉर्न्स, जो शुरू से ही पतले दस्त कर रहे हैं और, अ, और ज़्यादा कर रहे हैं 10 से 15 बार, उसको हम diarrhoea नहीं बोलेंगे, क्योंकि वो उनका नॉर्मल फ्रीक्वेंसी होता है। 10 से 15 बार छोटे-छोटे पतले-पतले स्टूल्स सभी न्यू बॉर्न बेबीज़ पास करते हैं, इसलिए हम उसको diarrhoea नहीं बोलेंगे। Diarrhoea is acute change in frequency और कंसिस्टेंसी ऑफ स्टूल्स। तो कारण क्या हो सकते हैं एक्यूट WATERY diarrhoea के? ये फूड बॉर्न इलनेस होता है, वायरसेस मोस्ट कॉमन का कॉज होते हैं बच्चों में, जैसे रोटा वायरस, एंट्रो वायरस या एडिनो वायरस। बैक्टीरियाज हो सकते हैं, पैरासाइट्स हो सकते हैं, और या फिर काउज मिल्क प्रोटीन इंटॉलरेंस, गाय के दूध की प्रोटीन, आपने सडनली गाय का दूध दिया और बच्चे को दस्त हो गए, या फिर लंबे समय से बच्चे को लैक्टोज इंटॉलरेंस है, उसकी वजह से भी बच्चे को दस्त हो सकते हैं। किसी भी प्रकार के खाने की एलर्जी से भी बच्चे को दस्त हो सकते हैं। दस्त का जो सीवियरिटी है उसको असेस करने के लिए हमने तीन भागों में डिहाइड्रेशन की डिग्री को बांटा है। जैसे अगर बच्चा बिल्कुल ठीक है, नॉर्मल यूरिन पास कर रहा है, तो उसको हम नो डिहाइड्रेशन बोलेंगे। अगर बच्चा चिड़चिड़ा है, वो ठीक से रह नहीं रहा है और दूध, अ, पीते ही दस्त जाता है, लेकिन पानी अच्छे से पी रहा है और उसको अच्छे से प्यास लग रही है, तो फिर हम उसको सम डिहाइड्रेशन बोलेंगे। लेकिन बच्चा सुस्त हो गया है, उसकी आंखें अंदर चली गई हैं, वो ठीक से कुछ पी नहीं रहा है और यूरिन भी बहुत कम पास कर रहा है, तो उसको हम सीवियर डिहाइड्रेशन बोलेंगे। डिहाइड्रेशन की डिग्री को असेस करने के लिए हम एक छोटा सा पिंच करेंगे उसकी स्किन पर। अगर वो ईजिली, अ, रिकवर हो जाता है उसका स्किन का पिंच तो वो नॉर्मल है, लेकिन अगर वो धीरे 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 जाता है तो इसका मतलब उसकी बॉडी में सीवियर डिहाइड्रेशन है और उसको इमीडिएट ट्रीटमेंट की ज़रूरत है। यहाँ हम नो डिहाइड्रेशन और सम डिहाइड्रेशन को ही डिस्कस करेंगे, क्योंकि सीवियर डिहाइड्रेशन वाले बच्चों को इमीडिएटली एडमिट करना पड़ता है हॉस्पिटल में और आईवी फ्लूइड लगाना पड़ता है। तो घर पर हम नो डिहाइड्रेशन और सम डिहाइड्रेशन को ही मैनेज करेंगे। अगर हम इसको मैनेज कर लेते हैं तो सीवियर डिहाइड्रेशन में जाने की रिस्क बच्चों की बहुत कम हो जाती है। तो मैनेज कैसे करना है घर पर? अगर बच्चा अच्छे से दूध पी रहा है, यूरिन अच्छे से पास कर रहा है और, अ, उसको नो डिहाइड्रेशन है, उसकी आंखें जो हैं वो बिल्कुल भी अंदर नहीं गई हैं, तो हमें उसको ओरल रिहाइड्रेशन सोल्यूशन देता है। ये सभी जगह पर ईजिली अवेलेबल होता है हर मेडिकल स्टोर पे। तो जैसे ही आपका बच्चा दस्त करे या उल्टी करे तो आपको सबसे पहला काम करना है कि उसको ओरल रिहाइड्रेशन सोल्यूशन से उसका जो डिहाइड्रेशन है वो रिकवर करना है।
तो हर लूज़ स्टूल के लिए टेन एम एल पर के जी से सपोज़ आपका बच्चा दस किलो का है और आपके बच्चे ने दस्त किया तो आपको हर लूज़ स्टूल पर उसको hundred M L O R S देना है चम्मच कटोरी से। अगर बच्चा दो महीने से छोटा है तो भी आप उसको ओ आर एस दे सकते हैं, चाहे बच्चा कम्प्लीटली ब्रेस्ट फ़ीड कर रहा है फिर भी आप उसको ओ आर एस दे सकते हैं। तो हर बार दस्त होने पर पाँच चम्मच ओ आर एस उसको देना है। दो महीने से दो साल के बच्चे को हर बार एक लूज स्टूल पर पचास से सौ M L O R S और दो साल से दस साल के बच्चे को हर बार दस्त करने पर सौ से दो सौ M L O R S देना है। ये मिनिमम क्वांटिटी है, इससे ज़्यादा भी दे सकते हैं। अब अगर बच्चा आपका सम डिहाइड्रेशन वाली कैटेगरी में आ रहा है, यानी कि वो चिड़चिड़ा है और उस लेकिन वो पानी अच्छे से पी रहा है, ओ आर एस अच्छे से पी रहा है, तो हमको उसको कैलकुलेट करके ओ आर एस देना पड़ेगा। जैसे पहले चार घंटे में हमको seventy five M L पर के जी से ओ आर एस देना है, तो सपोज़ आपका बच्चा दस किलो का है तो आपको साढ़े सात सौ M L O R S उसको देना है पहले चार घंटे में। और इसके साथ में आप प्लेन वाटर भी देते रहिए, क्योंकि ओ आर एस ही ओ आर एस पीते पीते भी बच्चे परेशान हो जाते हैं। जो बातें हमको बहुत ज़्यादा ध्यान में रखनी है, अगर बच्चा छः महीने से छोटा है तो उसको कंटिन्यू ब्रेस्ट फीड कराइए, बहुत अच्छे से ब्रेस्ट फीड कराइए। उसका न्यूट्रिशन जो है वो बहुत ज़रूरी है मेंटेन करना, अच्छे से खाना खिलाइए उसको, चाहे बच्चा खाना खाते ही दस्त जाए लेकिन हमको उसको खाना ज़रूर खिलाना है और घर का खाना खिलाना है, जैसे कि दाल चावल दलिया खिचड़ी जो भी आप बना के उसको खिलाते हैं वो सब उसको खिला सकते हैं। वेजिटेबल सूप दे सकते हैं, लस्सी दे सकते हैं, छाछ दे सकते हैं, शिकंजी दे सकते हैं, नारियल पानी दे सकते हैं, बीच बीच में प्लेन वाटर भी दे सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए कि हमने कुछ खिलाया ही नहीं बच्चे को और वो दस्त ज़्यादा जा रहा है तो बच्चा और ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है। इस समय बच्चे को बहुत ज़्यादा हाई कैलोरी डाइट की ज़रूरत होती है, इसलिए उसको अच्छे से खिलाइए, बार बार खिलाइए, खिचड़ी खिलाइए, खिचड़ी में थोड़ा घी डाल के खिलाइए और जिंक दीजिए। जिंक जो है वो diarrhoea से रिकवर करने में बहुत हेल्प करता है, इंटेस्टाइन्स की इम्यूनिटी के लिए भी जिंक का बहुत अच्छा रोल है, इसलिए zinc at the dose of twenty M G per K G पाँच महीने पाँच साल से छः महीने के बच्चों के लिए और छः महीने से छोटे बच्चों के लिए टेन मिलीग्राम पर डे के हिसाब से हमको जिंक देना है। प्रोबायोटिक्स के ऊपर मैंने पूरा एक वीडियो बनाया है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो वो आप ज़रूर देखिए। और इसमें जो कॉमनली प्री में जो प्रोबायोटिक्स यूज़ किए जाते हैं वो या तो लैक्टोबैसिलस या सेकेरोमाइसिस या फिर बैसिलस क्लाउजाई यूज़ किए जाते हैं, जो मार्केट में easily over the counter drugs हैं, ये अवेलेबल हैं। तो एंटीबायोटिक्स का diarrhoea में क्या रोल है? रूटीनली हम लोग एंटीबायोटिक्स यूज़ नहीं करते हैं, लेकिन अगर बच्चा तीन महीने से छोटा है, कोई इम्यूनोडेफिशिएंसी है या उसको कोई ऐसी मेडिसिन चल रही हैं जिसकी वजह से उसकी इम्यूनिटी पर फ़र्क पड़ता है, जैसे कि स्टीरॉइड्स, तो हमको एंटीबायोटिक्स देने पड़ सकते हैं। अगर कोई बच्चा है बहुत कमज़ोर है, मालनरिश्ड है, उसका वज़न उसकी उम्र से बहुत ज़्यादा कम है, तो भी हमको एंटीबायोटिक्स की ज़रूरत पड़ सकती है। और अगर बैक्टीरियल डिसेंट्री है, डिसेंट्री मतलब पॉटी में खून आना या कफ आना या पस आना, तो उसमें एंटीबायोटिक्स का बिल्कुल रोल है, इसलिए उसको एंटीबायोटिक्स देना ही पड़ेगा अगर बच्चे को कोई बैक्टीरियल डिसेंट्री हुई है। तो ये सब था diarrhoea के बारे में इससे जुड़े हुए कोई क्वेश्चंस हैं? एक चीज़ का हमें हमेशा ध्यान रखना है, बच्चे को के शरीर में पानी की कमी अगर नहीं होगी तो बच्चा diarrhoea से जल्दी रिकवर करेगा। इसलिए जब नो डिहाइड्रेशन की या सम डिहाइड्रेशन की स्टेज हो तो आप उसको ओ आर एस सप्लीमेंट कीजिए, दूध कम दीजिए, फ्रूट्स फ्रूट जूसेस कम दीजिए और ओ आर एस दीजिए, नारियल पानी दीजिए, दाल का पानी दीजिए, चावल का पानी दीजिए, बच्चा diarrhoea से ज़रूर रिकवर करेगा। इससे जुड़े कोई सवाल हैं तो मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में डालिए। Thank you.